गांव इंद्रपुरा की रोही से हाईटेंशन बिजली के तार काटकर चोरी करते तीन युवक गिरफ्तार, दूधवाखारा पुलिस ने की कार्यवाही। Churu की दूधवाखारा पुलिस ने गांव इंद्रपुरा की रोही में हाईटेंशन बिजली के तार काटकर चोरी करते तीन युवकों को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने खेत में खड़ी बिना नंबरी पिकअप से बिजली के तार के सात बंडल भी जब्त किए हैं, जिनका वजन करीब पाँच क्विंटल अट्ठारह किलोग्राम है। मामले की जांच कर रहे दूधवाखारा थाने के हेड कांस्टेबल प्रदीप कुमार ने शनिवार को बताया कि दुधवा पुलिस टीम सिरसली, दूधवाखारा, ढाणी रणवा व लालासर गांव में गश्त कर रही थी, तभी सूचना मिली कि इंद्रपुरा की रोही में हाईटेंशन लाइन के तार काटकर चोरी किए जा रहे हैं। मौके पर मनोहर लाल के खेत में पहुंचे, जहां तीन व्यक्ति हाईटेंशन लाइन के तार काटकर चोरी कर रहे थे। इस पर पुलिस ने गोरखी मलसीसर झुंझुनू निवासी 25 वर्षीय कैलाश जाट, जसरासर निवासी 30 वर्षीय इमरान खान व भामासी निवासी 23 वर्षीय विकास को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने आरोपियों के पास से खेत में खड़ी बिना नंबर की पिकअप से बिजली के तार के सात बंडल भी जब्त किए हैं।